हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग logs के बारे में बात करने वाले हैं और इस वीडियो को देखने के बाद log से रिलेटेड जितना भी प्रॉब्लम होगा वो सब क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर ये log होता क्या है। तो log को समझने से पहले हम लोग बात करेंगे एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स के बारे में। तो मान लेते हैं कि मेरे पास एक नंबर है सिक्सटीन, तो हम सिक्सटीन को इस तरीके से लिख सकते हैं टू की पावर फोर। तो यहाँ पर ये जो टू है इसको बेस कहते हैं हम लोग, और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे जो फोर है इसको हम लोग पावर या फिर एक्सपोनेंट या इंडेक्स कहते हैं। तो logs जो है वो इसी चीज़ को लिखने का एक अलग और तरीका हमको देता है। यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, log के फॉर्म में लिख सकते हैं इसको, log of sixteen with base two is equal to four। ठीक है, मतलब log ये कहता है कि सिक्सटीन अगर हमारे पास है तो इसको बेस टू के रूप में लिखे तो उसका क्या पावर होने वाला है, और ये हमको आंसर दे रहा होता है। तो ये इसी चीज़ को लिखने का एक तरीका है। करने का मकसद क्या है, करने का कारण ये है कि जब भी हमारे पास बहुत ही लंबा लंबा कैलकुलेशंस हो, मल्टीप्लिकेशन या डिवीज़न, तो उसको ये थोड़ा आसान कर देता है। अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कुछ रूल्स के बारे में log से रिलेटेड। तो सबसे पहला जो हमारा रूल है ये है रूल नंबर वन, जहाँ पर log of a with base a is equal to one होता है। इसको हम लोग कुछ इस तरीके से समझते हैं। अभी जस्ट हम लोग ने एग्जाम्पल लिया था कि सिक्सटीन इज इक्वल टू हम लोगों ने लिखा था टू की पावर फोर। तो यहाँ पर log में क्या किए थे हम लोग ऑफ सिक्सटीन में, यहाँ पे जो बेस आ रहा था इसको हम लोग यहाँ पर लिख दे रहे थे और ये जो पावर था ये फोर हो जाता है। तो ठीक यहाँ पर हम लोग क्या देखने वाले हैं कि log ऑफ, अगर हम मान लेते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं कि log ऑफ मान लेते हैं कोई भी एक नंबर जैसे नाइन इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं नाइन इज इक्वल टू नाइन की पावर वन। तो अगर हम लोग यहाँ पर लिखे इसको log के फॉर्म में तो log of nine with base nine is equal to one आता है। ठीक है, मतलब किसी भी नंबर का अगर log ले और वहाँ पे उसका बेस भी सेम हो तो यहाँ पर जब भी हमको यहाँ पे आउटपुट मिलेगा, जो आंसर मिलेगा वो वन आता है। सेकंड हमारे पास में जो रूल है, सेकंड जो लॉ है वो कुछ इस तरीके से कि हमारे पास log ऑफ एक्स वाई जहाँ पे बेस ए है तो ये हमारा जो होगा वो होगा log of a x plus log of with y with base a। मतलब अगर यहाँ पर log के अंदर में दो नंबर मल्टीप्लिकेशन में हो तो ये सिंपली ऐड में कन्वर्ट हो जाता है। ये है log का आ, हमारा एप्लीकेशन के मल्टीप्लिकेशन को एडिशन में कन्वर्ट कर सकता है, हमारा डिवीजन को सब्ट्रैक्शन में ठीक इसी प्रकार से कन्वर्ट करेगा। अब हम लोग इस चीज़ का explanation देखते हैं, इस चीज़ को समझते हैं कि आखिर ये हुआ कैसे। तो हमारे पास x is equal to a की पावर n है मान लेते हैं, और y is equal to a की पावर m।
अगर हम लोग इसको log के फॉर्म में लिखें तो जगह log of x with base a is equal to n, और ठीक इसी तरीके से हम लोग लिखेंगे log of y with base a is equal to m। अब चूंकि हम लोग को पता है कि x इंटू वाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, a की पावर n इंटू ए की पावर m, और लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स हमको पता है कि जब भी बेस सेम होता है तो पावर क्या होता है, आपस में ऐड हो जाता है। तो एक्स वाई को हम लोग लिख सकते हैं a to the power n plus m। अगर इसी टर्म को हम लोग log के फॉर्म में एक्सप्रेस करें तो क्या हो जाएगा, log of x y with base a is equal to n plus m, और हम लोगों ने जस्ट अभी ऊपर लिखा था n बराबर log x with base a और m बराबर लिखा था log y with base a। तो हम लोगों ने यहाँ से डिराइव किया ये फॉर्मूला, ये लॉ कि log of x y with base a is equal to log of x with base a plus log of y with base a। ये लॉ क्लियर हो गया होगा। हम लोग बढ़ते हैं थर्ड लॉ की तरफ। यहाँ पे हम लोग क्या देखने वाले होंगे कि जब यहाँ पर सेम हम देखेंगे, बस ये डिवीजन के लिए होगा, तो log of x by y with base a is equal to क्या हो जाएगा, log of x with base a minus log of y with base a। इसको भी हम लोग सेम एग्जाम्पल की मदद से देखते हैं। अगर हमारे पास में दिया हुआ है x is equal to a to the power n और यहाँ पर दिया हुआ y is equal to a to the power m, तो यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं log x with base a is equal to n और इसको लिख सकते हैं log of y with base a is equal to m। अब अगर हम x बाई y करें तो ये क्या हो जाएगा हमारा a to the power n by a to the power m, और लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स हमें पता है कि यहाँ पर पावर जो होता है वो सब्ट्रैक्ट होता है। अगर हम इसका log निकालें x बाई y का तो ये क्या देगा हमें, log of x by y is equal to, uh, with base a is equal to n minus m, और यहाँ पर n जो हमारा है वो क्या हो गया, log ऑफ, यहाँ पर लिखा था हम लोगों ने x with base a minus log of y with, with base a। तो यहाँ पे देखा कि जब भी डिवाइड में log में रहता है कोई नंबर, अगर हम log ले ले तो ये सिंपली सब्ट्रैक्ट में चेंज हो जाता है। अब हम लोग एक आगे थर्ड लॉ देखने वाले हैं, सॉरी फोर्थ, जो कि है log of x to the power m with base a is equal to हमारा हो जाएगा m log of x with base a, मतलब ये जो m पावर में है ये बाहर की तरफ आ जाएगा। अब हम लोग समझते हैं कि ये किस तरीके से होने वाला है। तो सिंपली हमको पता है कि x is equal to अगर a to the power n रहे तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, log of x with base a is equal to n।
अच्छा, अगर हम x to the power m कर दें तो ये क्या हो जाएगा, a to the power n की पावर m। हमको पता है अगर पावर के ऊपर पावर रहे तो ये मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये एन एम हो जाएगा। तो अगर हम इसको लिखें log के फॉर्म में तो log of x to the power m with base a is equal to कितना हो जाएगा, n into m। n का वैल्यू हम लोगों ने यहाँ से निकाल लिया तो यहाँ पर हो जाएगा ये m into log of x with base a। तो यहाँ पे जो m है वो बाहर आ जाएगा। I hope कि ये लॉ भी क्लियर हो गया हो कि किस तरीके से ये लॉ वर्क कर रहा है। अगर हम इसके बाद एक और अगला लॉ देखें, ये हमारा था फोर्थ, ये फिफ्थ हम देखने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अगर log of log of one with any base a is equal to हमेशा ज़ीरो होता है, मतलब किसी भी नंबर का log, सॉरी वन का log हमेशा ज़ीरो देता है। इस चीज़ को हम लोग एक्सप्लेन ऐसे कर सकते हैं कि कोई भी नंबर हमारे पास a है जिसके ऊपर पावर ज़ीरो है तो ये वन के बराबर होगा, और अगर हम इसका log निकालेंगे log, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, अच्छा इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं one is equal to a to the power zero, तो इसको लिखेंगे log of one with base a is equal to zero. तो ये हमारा एक, हम लोगों ने देखा कि ये इस तरीके से वर्क कर रहा होता है। अभी जस्ट हम लोग इसके बाद एक और लॉ देखने वाले हैं, law number six, log of a with base b। ये क्या होता है हमारा one by log of b with base a। मतलब अगर हम लोग यहाँ पर बेस, बेस को और यहाँ पे जो नंबर दिया रहता है इसको रिवर्स करना चाहते हैं तो ये इसके इनवर्स के बराबर होता है। इसको हम लोग एक एग्जांपल की मदद से समझ सकते हैं कि हमारे पास दिया हुआ log twenty five with base five, मतलब अगर 25 को हम लोग 5 के बेस में लिखना चाहते हैं तो वहाँ पर उसका पावर कितना होगा, 2। वहीं पर अगर हम इसको रिवर्स कर दें, हम यहाँ पे कहते हैं कि log of five with base twenty five, मतलब 5 को लिखना इन टर्म्स ऑफ 25, तो इसका पावर क्या करना पड़ेगा, वन बाई टू। यहाँ पर समझते हैं, अगर हमको 25 को लिखना है, अगर हमको 5 को लिखना है इन टर्म्स ऑफ 25, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसका रूट लेना पड़ेगा। रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू, है ना। तो 5 इज इक्वल टू हम लिख सकते हैं 25 का रूट, मतलब, और इसको अगर log के फॉर्म में लिखे तो log of five with base twenty five is equal to one by two. तो जस्ट देखा कि अगर हम लोग इस नंबर को रिवर्स करें तो यहाँ पर ये जो है ये भी हमारा रिवर्स हो जा रहा है। इसके बाद हम लोग समझेंगे log कितने प्रकार के होते हैं। तो स्टैंडर्ड बेस log में दो प्रकार का होता है। वैसे तो बेस कोई भी ले सकते हैं, बट स्टैंडर्ड बेस दो प्रकार का होता है, एक विथ बेस 10 और दूसरा जो हमारा होता है यहाँ पर बेस ई होता है, जिसको एक्सपोनेंशियल बेस भी कहते हैं, और ई का वैल्यू होता है two point seven one eight. Log ten मतलब यहाँ पर बेस 10 होगा, इसको सिर्फ log भी लिखा जाता है, जबकि वहीं पर log विथ बेस ई को हम लोग लॉन लिखते हैं, एल एन। यहाँ पर अगर हम इसको हम लोग लॉन को और भी नाम से जानते हैं, जैसे नेचुरल log और साथ में नेपेरियन log, इसका यूज़ chemistry और फिजिक्स में काफ़ी होता है। अगर हम चाहें कि log बेस 10 को log विथ बेस ई में कन्वर्ट करें तो इसके लिए एक सिंपल सा यहाँ पर एक रिलेशन है कि log of any number m with base e is equal to 2.303 log 10 m। मतलब इस रिलेशन की मदद से हम किसी भी कहीं पर भी इस ई बेस वाले को 10 बेस वाले में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब एक लास्ट रूल है हमारा कि अगर हम किसी नंबर का लॉन ले लें और उस पर e to the power x करें तो ये हमारा x देता है। मतलब ये सिंपल सा रूल ऐसा है कि कोई भी नंबर log ले लें जिसका बेस हमारा कुछ भी हो a, और हम उसी का a लिख करके पावर समथिंग रखें तो हमको वहाँ पर उसका पावर ही मिलेगा। इसको हम सिंपली ऑब्जर्व कर सकते हैं कि यहाँ पर ये जो x है a to the power x है, तो ये x तो बाहर आ जाता, तो यहाँ पर log of a with base a मिलता, और log of a with base a 1 होता है तो x into 1 1 होगा। मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि log with base a और यहाँ पर a to the power x जो है वो एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहा है और सिर्फ हमको यहाँ पर जो भी एक्सपोनेंट था वो देखने को मिल गया। जस्ट इसका ऑपोजिट भी होता है कि हमारा आ, हम लोग यहाँ पे मान लें तो कोई भी बेस a है, यहाँ पर log हम लोग फाइंड आउट करें with same base a to the x, तो ये भी हमारा क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा और हमको यहाँ पर x मिलेगा। तो सिंपली इसको अगर पुट करें हम लोग नेचुरल नेचुरल log के लिए, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ln e x is equal to x और e to the power ln x is equal to x। मतलब यहाँ पर ln और e जो एक्सपोनेंशियल है ये एक दूसरे का रेसिप्रोकल की तरह एक्ट करेगा और हमको सिर्फ यहाँ पे ये x फाइंड आउट हो जाएगा। आई होप कि ये सब वीडियो में सब कुछ log को लेकर के क्लियर हो गया हो। अगर इसके बाद भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Take care.